हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे। आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं वो देखेंगे न्यू मून पर आपके पर्सन की एनर्जीज क्या चेंजेस हुआ है, और इसके लिए आप अपने पार्टनर के नाम का इनिशियल मतलब पहला अक्षर चूज़ करें। यह है pile number one, A B C H J L N O S T U W X Z. तो पाइल वन चूज़ करें, उनके नाम का इनिशियल है तो, and D E F G I K M P Q R B Y है तो पाइल टू चूज़ करें। ठीक है, चूज़ कर लिया। अब चलो स्टार्ट करते हैं। हेलो पाइल नंबर वन, अगर आपके पार्टनर के नाम का इनिशियल यहाँ पर है, मतलब A B C H J L N O S T U W X Z, तो ये आप लोगों की रीडिंग है। Let's see. और एक बात आपको बताऊंगी, प्लीज़ प्लीज़ रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। रिक्वेस्ट है, अच्छा लगता है बहुत सारे सब्सक्राइबर, you know subscribers जब बढ़ते हैं बहुत अच्छा लगता है, फैमिली से लोग जुड़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। चलिए न्यू मून पर क्या शिफ्ट हुई है, जो भी शिफ्ट मुझे दिखाएगी मैं आपको बोल दूंगी, चाहे पर्सनल लाइफ में हो चाहे प्रोफेशनल लाइफ में हो इस पर्सन के। और अगर ओवरऑल आप शिफ्ट देखना चाहते हैं आपके लाइफ के ऊपर तो सेकंड चैनल पे मैं आज वीडियो अपलोड करूंगी, ज़रूर देखना है आपको, सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है आपको सेकंड चैनल को। चलिए थ्री ऑफ स्वॉर्ड है, थर्ड पार्टी एनर्जी है, क्लैरिफाई करूंगी। ओके द एम्परर, चलो मैं इसको क्लैरिफाई करूंगी क्या कार्ड्स आ रहे हैं थ्री ऑफ स्वॉर्ड के लिए। टाइमलेस रीडिंग को कभी भी देख सकते हो, ठीक है। Page of sword and okay seven of wands. चलो आ, हर बात आपसे रेजोनेट नहीं करेगी भाई, ठीक है, याद रखना है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट मोनोलॉजी से देखेंगे <clears throat> क्या मैसेजेस है और एनर्जीज क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं आपको, उनको क्या करने की ज़रूरत है, क्या चल रहा है। ओके, ये कार्ड्स बताते हैं कि चल क्या रहा है और क्या करने की ज़रूरत है इस एनर्जी शिफ्ट के बाद, ठीक है। ओके चलो और एक कार्ड लेती हूँ आपके लिए, ब्यूटीफुल। चलो भाई, ओके गाइस, जो राशियाँ यहाँ पर दिख रही है वो है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Aries और टॉरस एंड वर्गो बहुत स्ट्रांगली है, एंड जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो कुछ लोगों के लिए, ठीक है। देखिए मुझे यहाँ पर क्या लग रहा है कि एनर्जी जो चेंज हुई है न्यू मून पर, यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें हुई है, ठीक है। दूसरा तो मुझे लगता है कि इस इंसान को अकेलेपन महसूस होना स्टार्ट हो गया है, you know aloneness जिसको बोला जाता है। और यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि पछतावा, ठीक है, पछतावा गलती का या फिर अकेले ज़िंदगी में चलने का, इस तरीके का चीज़ उन्हें खाए जा रही है। वो अकेले नहीं चलना चाहते, बेसिकली वो नहीं चाहते कि वो ज़िंदगी में अकेला मूव करते रहे, आगे बढ़ते रहे, बट उनको अकेला जाना पड़ रहा है। कुछ भी रीज़न हो, उनकी डिसीजन हो, आपकी हो, जो भी हो, लेकिन आ, उस चीज़ से ये खुश नहीं है। काफ़ी ज़्यादा मुझे एग्जॉस्टेड, परेशान एनर्जी इनकी दिख रही है। और बहुत सारे लोगों को इन्होंने सहारा बनाने की कोशिश की, जैसे कि दोस्त हो गए या फिर कोई और हो गए, पार्टनर हो गए, बट I think सबने उनको कहीं ना कहीं एक तरीके की परेशानी ही दी। उस मेंटल लेवल का पीस किसी ने इनको नहीं दिया, ठीक है। और ये जो एनर्जी चेंज हुआ है, ये एनर्जी इनको बहुत बड़ा लेसन दे रहा है और आगे जाकर देने वाला है, ठीक है। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं <clears throat> इस जो न्यू मून के बाद ये इंसान थोड़े थोड़े स्पिरिचुअल होना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है, या फिर उनके जीवन में स्पिरिचुअलिटी एंटर करना स्टार्ट हो गई है। और ये एक्चुअली में जो वक्त चाहते थे इस रिश्ते के लिए, वो वक्त पूरा हुआ, ठीक है। इस न्यू मून पर एक होता है ना, कुछ इंसानों को अपना स्पेस चाहिए होता है कुछ टाइम के लिए, और इस साइकिल से उनका वो स्पेस का टाइम पूरा हुआ, अभी एक्शन का टाइम है, ठीक है। और ध्यान से सुनिएगा इसके बाद में जो भी बोलूँगी। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि with this page of cups ये जो पर्सन है, you know, uh, इनके दिल और दिमाग में चीज़ें ऐसी है कि मुझे बात करनी है, इमोशंस फिर से जागना इनकी ज़िंदगी में शुरू हो गई है। ये इमोशन लेस थे, आपको अगर फील हो रहा था, ठीक है, कि इस इंसान को तो कुछ इमोशंस ही नहीं है, मतलब जैसे होता है ना, बिल्कुल इमोशनल ही नहीं है मेरे लिए, तो वो आप रॉन्ग प्रूफ होने वाले हो। ये पर्सन को इमोशंस फिर से जागने वाले हैं, फिर से फील होने वाली है चीज़ें। कहीं ना कहीं मुझे लगता है अगर इन्होंने इस रिश्ते के बारे में कुछ भी एक चीज़ें सोची नहीं थी, मतलब ऐसा कुछ ठोस डिसीजन इन्होंने नहीं लिया था, अप्स एंड डाउन्स चल रहा था। करेंटली मुझे ऐसा दिख रहा है कि इन्होंने कुछ डेफिनेटली सोच लिया है, कुछ बैलेंस बना लिया है, बट कोई जल्दबाजी इनको नहीं है, ठीक है। ये बात याद रखिए, इस इंसान को इस रिश्ते में जल्दबाजी नहीं चाहिए, ना ही वो कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये आपसे प्यार नहीं करते या फिर आपको पसंद नहीं करते या फिर आपकी ज़रूरत इन्हें नहीं है। हर चीज़ है, लेकिन बस जल्दबाजी नहीं है, ठीक है। अ, काफ़ी ज़्यादा शांत वो मुझे दिख रहे हैं। और अगर ये पर्सन आपके नज़र में नीचे गिर गए थे, जैसे कि ऑफ कोर्स अगर कोई इंसान थर्ड पार्टी करेगा या फिर चीट करेगा या फिर ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ करेगा जिससे दर्द हो, कहीं ना कहीं जितना भी कोई इंसान प्यार करे थोड़ा सा उस इंसान के प्रति उसको गुस्सा आ ही जाता है। तो कहीं ना कहीं अगर ये आपकी नज़र में किसी तरीके से गिर गए थे, ये उससे उठना चाहते हैं, ठीक है। ये चीज़ों को you know like मुझे, मैं तुम्हारी नज़र में गिर नहीं सकता हूँ, फिर से उनको वही जगह पानी है आपकी लाइफ में जो ये पर्सन एक्चुअली में डिज़र्व करते थे पहले, लेकिन हर्ट होने के बाद कहीं ना कहीं आपका डिसीजन है आप इनको कहाँ रखोगे, लेकिन ये चाहते हैं मैं वही रहूँ, ठीक है। दूसरा कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा लॉजिकल चीज़ों को सोच रहे हैं, ठीक है। मतलब बिल्कुल लॉजिक देकर कि अगर आप दोनों का ब्रेकअप हुआ था या फिर आप दोनों के बीच में ऐसी चीज़ें हुई थी जो ख़राब हो गई थी, तो क्या लॉजिकली ये चीज़ पॉसिबल है, वो चीज़ कवर अप किया जा सकता है, वो कवर अप कर सकते हैं, आप भूल सकते हो। मतलब जैसे होता है ना, इंसान बिल्कुल सटीक तरीके का चीज़ सोचता है, ठीक है। अ, मतलब जो सही है वो सही है, बस गलत नहीं सोचना है, इनका ये वाला दिल और दिमाग में चीज़ें हैं। लेकिन मुझे ये पर्सन बहुत ज़्यादा काम और स्टेबल दिख रहे हैं। इनके दिमाग में चाहे ये अकेले हैं, चाहे आपका साथ नहीं मिल रहा है इस वक्त, या फिर वो खुद ही आपको दूर रख रहे हैं, लेकिन ये <clears throat> बिल्कुल भी मुझे नहीं लगता कि परेशान है, ठीक है। परेशान है लेकिन उस लेवल का नहीं है जिस लेवल का ये दिखा रहे हैं। सॉरी गाइस, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है। तो देखिए, मुझे लगता है कि हो सकता है यहाँ पर फादर इशू हो, आ, उनके फादर नहीं चाहते हैं कि आप दोनों एक साथ हो, या फिर फैमिली प्रॉब्लम अगर हो रही है तो, लेकिन कुछ ना कुछ मुझे यहाँ पर मेल एनर्जी, मेल इंटरफेरेंस दिख रही है, ठीक है। अगर आप कोई लड़का देख रहे हो तो आपके गर्लफ्रेंड कोई मेल पर्सन से इन्फ्लुएंस्ड है, लेकिन डेफिनेटली मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसी बातें ज़रूर है, ठीक है। चलिए हम देखते हैं कि दूसरे साइड उनके जीवन का आ, सिर्फ न्यू मून पर लव लाइफ में ही नहीं पूरी ज़िंदगी में चेंजेस होती हैं। और दूसरी तरफ मैं अगर देखूं तो मुझे ये पर्सन अपने करियर में, फाइनेंशियल स्टेटस में थोड़े से स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं। थोड़े से अप्स एंड डाउन्स कुछ दिन के लिए इनका चल सकता है, करियर प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर प्रोफेशनल लाइफ में चीज़ें मुझे उनकी ख़राब होते हुए दिख रही है। कहीं ना कहीं मुझे आपके लिए जो फीलिंग्स दिख रहा है कि आ, ये पर्सन बहुत सारे लोग जो है इनको इन्फ्लुएंस कर रहे थे, या फिर अगर कुछ लोग इनको बोल रहे थे आपके बारे में, ये वही फ्रेंड्स के साथ जाकर टाइम स्पेंड किया करते थे और इनको लगता था कि फ्रेंड्स है ज़िंदगी में तो कुछ दिन चल जाएगा, ठीक है, या फिर ऐसा कोई इंसान, मतलब कोई भी ऐसा है जो प्यार नहीं है तो कोई बात नहीं, इसके साथ कुछ दिन मैं ज़िंदगी टाइम पास कर लूँगा या फिर कर लूँगी। लेकिन धीरे धीरे उसी पर्सन, उन्हीं लोगों के साथ से इनका जो चीज़ें हैं वो भी ख़राब होने लग रहा है। इनके अदर जो आपसे अलग होकर जो पर्सनल लाइफ है वो भी कहीं ना कहीं ख़राब और अलग ही तरीके का नेगेटिविटी वहाँ पर मुझे दिख रही है, ठीक है। और अगर आपके लिए मैं फीलिंग्स देखूँ तो ये पर्सन डेफिनेटली आपके साथ जो जहाँ पर उनको वहाँ चीज़ें ख़राब दिख रही हैं तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये पर्सन आपके साथ किसी ना किसी तरीके से सेलिब्रेशन करना चाहते हैं लाइफ में और ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहते हैं। बेसिकली मैं यहाँ पर ये बोल रही हूँ कि इस न्यू मून के बाद इस इंसान की जो एनर्जी है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हुई है। ये प्रैक्टिकल से इमोशनल और लॉजिकल बने हैं और आपके लिए तो चीज़ें फील कर रहे हैं, ठीक है। मतलब इमोशंस इनके दिल में फिर से आना स्टार्ट हो गया है और ये अगर इस बार इस रिश्ते को कंटिन्यू करेंगे विद स्टेबिलिटी, मैं हमेशा बोलती हूँ स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। आज आए कल चले जाए, इस तरीके की आ, कोई बात नहीं है, आते हो तो स्टेबिलिटी के साथ आओ, ठीक है ना। और दूसरा, इनको जिन्होंने बोला है समझाया है, इवन अगर आपने बोला है समझाया है, कुछ इस तरीके की चीज़ें हुई है, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट डालेगी और आप दोनों के रिश्ते को सक्सेस बनाएगी, ठीक है। मतलब अच्छी चीज़ें अगर समझाओगे इंसान अच्छे से समझेगा और इंसान अच्छे से ज़िंदगी को एंजॉय करेगा। तो ये जो अच्छी नॉलेज इनको मिली है आपके लिए, वही ही आप दोनों के रिकन्सिलेशन का मेन कारण बनेगा, ठीक है। अब मैं मूव करूंगी थर्ड पार्टी की तरफ, जिन लोगों के पर्सन थर्ड पार्टी में थे, ठीक है। और थर्ड पार्टी के साथ इस न्यू मून के बाद क्या एनर्जी चेंजेस हो रही है थर्ड पार्टी के साथ। देखिए, थर्ड पार्टी के साथ मुझे कहीं ना कहीं उनकी इमेच्योर रिलेशनशिप दिख रही है, ठीक है। जैसे लगता है कि इंसान को अगर वो शादीशुदा नहीं है तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं उनको ऐसा फील होगा किसी ना किसी इमेच्योरिटी की वजह से और कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ों की वजह से मैं तो इस, इस रिश्ते में आ गया था और पता नहीं अब मैं इस रिश्ते में क्या कर रहा हूँ या फिर क्या नहीं, ठीक है ना। एक तरीके का कन्फ्यूजन मुझे दिख रहा है और ये थर्ड पार्टी को भी स्टॉक कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है थर्ड पार्टी के साथ इनका डाउट चल रहा है, इस वक्त कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको भी स्टॉक कर रहे हैं और उनको ऐसा लगता है कि ये रिश्ता इमोशनली कनेक्टेड नहीं है, लगेगा अब इस न्यू मून के बाद। और ये एक प्रैक्टिकल रिश्ता है, सोचा समझा रिश्ता, किसी को भूलने के लिए किसी के पास आता हुआ रिश्ता।
और कहीं ना कहीं मुझे लगता है with this seven of wands इनको किसी से गाइडेंस लेने की ज़रूरत पड़ जाएगी कि मुझे थर्ड पार्टी के साथ क्या करना है, आ, मुझे रहना है या फिर निकलना है। सॉर्ट ऑफ कंफ्यूजन में वो मुझे दिख रहे हैं। और क्योंकि वो जिस थर्ड पार्टी के साथ है, अगर you know मुझे लगता है उस थर्ड पार्टी का एक अच्छा कम्युनिटी दोस्त वाला है या फिर फैमिली इन्हें जानते हैं, तो कहीं ना कहीं ये जब सोचेंगे थर्ड पार्टी को छोड़ना या फिर थर्ड पार्टी के साथ प्रॉब्लम होगा तो इनको फंसा लिया जाएगा या फिर इनसे बहुत सारे सवाल किया जाएगा कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, ठीक है ना, और इनको प्रेशर फील होगा। तो कहीं ना कहीं अब अगर थर्ड पार्टी के साथ वो कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं तो उन्हें उनके सामने बहुत सारे लोग होंगे जो उनको बहुत कुछ बातें बोलने वाले हैं और वो इस चीज़ में बहुत जल्दी छः से सात दिन के अंदर इस चीज़ में फंस जाएंगे और वो चीज़ों को प्रैक्टिकली सोचेंगे कि नहीं, ये रिश्ता मुझे नहीं करना चाहिए था, ठीक है ना। इवन वो मैरिड ही क्यों ना हो, अगर मैरिड लाइफ में भी प्रॉब्लम चलेगा तो कहीं ना कहीं फैमिलीज पूछेगी और वो फंसे हुए महसूस करेंगे। आपके लिए इमोशंस और थर्ड पार्टी के लिए प्रैक्टिकली चीज़ें वो सोच रहे हैं, ठीक है। और मुझे इनके पर्सनल लाइफ में ओवरऑल लड़ाई झगड़ा दिख रहा है, किसी के साथ इनका कुछ ना कुछ चल रहा है। मोनोलॉजी से आपके लिए जो कार्ड्स आ रहे हैं उसके हिसाब से देखिए यहाँ पर जो है the end of a tough cycle approaches. Definitely आप दोनों के बीच में एक टफ साइकिल चल रहा था, इसका एंड होने वाला है, ठीक है। और न्यू मून एक्लिप्स भी है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये जो टफ, ये साइकिल जो ही था वो अपने आप में ही टफ था, जैसे ही ख़त्म हो गया इमोशंस लौटना शुरू हो गए आपके प्रति उनका, ठीक है। दूसरा है a time to give rather than take. ये कहीं ना कहीं आपके लिए मैसेज है। बहुत नेगेटिविटी आप ले गए, बहुत ज़्यादा परेशान होना, बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जी हो गया आपका, अभी गिव अप कर दो, हैवी एनर्जीज को रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। देन हमारे पास है you and your loved ones are safe. आप जिनसे प्यार करते हो वो और आप सेफ हो, आपका रिश्ता सेफ है। अगर उस लेवल तक चीज़ें सही है अब तक, मतलब बिगड़ा नहीं है, रिश्ता उस लेवल तक नहीं गया है कि कुछ नहीं हो सकता, रिकन्सिलेशन का चांस है, तो आप दोनों का रिश्ता सेफ है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए बार बार मुझे न्यू मून, दोनों न्यू मून ही कार्ड यहाँ पर आए हैं, new moon in Virgo and Cancer, तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सेम कार्ड जब आता है सेम डे पे तो जान लीजिए एनर्जी बहुत हाई है, ठीक है ना। और दूसरा, nothing will come out of this situation. अगर आप जो सिचुएशन में आप हो बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, ओवर थिंक कर रहे हो, कुछ नहीं होगा। जैसे बोला ना, गिव अप कर दो बस, ये गिव अप यूनिवर्स के सामने कर दो, अब जो करना है यूनिवर्स करेगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अ, तो गाइस ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई। मिलते हैं अगली रीडिंग पर, बाय गाइस।
हेलो पाइल नंबर टू, अगर आपके पार्टनर के नाम का initial D E F G I K M P Q R B या फिर वाई है तो ये आप लोगों की रीडिंग है। लेट्स सी न्यू मून के बाद इस पर्सन की एनर्जी में क्या शिफ्ट और चेंज हो रही है। ओवरऑल हम हर चीज़ देखेंगे, जो भी मुझे मैसेज मिलेगा। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, रिक्वेस्ट है आप लोगों से, और ज़रूर वीडियो को लाइक करें। ओके, और दो तीन बातें आपको जो मैं हमेशा बोलती हूँ, टाइमलेस रीडिंग है, कभी भी देख सकते हो। और जिस दिन, ओके वन सेकेंड, जिस दिन आपके सामने ये वीडियो आता है उस दिन आपके लिए इसमें कोई मैसेज डेफिनेटली होता है। दूसरा, अ, हर चीज़ आपके साथ कभी भी मैच नहीं करेगी, तो जो मैच नहीं करती है जाने देना है। और बहुत सारे लोग सोचते हैं, मैं बार बार ये बातें क्यों बताती हूँ, क्योंकि बॉटम में हमारा एट ऑफ पेंटिकल्स है। ओके, क्योंकि कुछ लोग नहीं समझते हैं, बार बार कमेंट्स में इतनी नेगेटिव बातें बोलते हैं, तो मुझे बार बार समझाना पड़ता है, क्या करूँ मैं। चलिए देखते हैं मेन मोनोलॉजी से क्या एनर्जी चेंजेस हुए हैं। पहला कार्ड, मैं ये मैसेजेस आपको लास्ट में समझा दूंगी, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेजेस हैं क्योंकि एनर्जी शिफ्ट हो रही है तो ठीक है। ओके, नेक्स्ट कार्ड है हमारा, ओके ब्यूटीफुल। चलिए न्यू स्टार्ट इज कमिंग है, बॉटम ऑफ द डेक आ रहा है भाई न्यू बिगिनिंग। चलो ओके गाइस, आप और आपके पार्टनर की राशि हो सकती है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius, Capricorn, Virgo, Taurus and Gemini, Aquarius, Libra. All sign है यहाँ पर। पाइसीज बहुत स्ट्रांगली है सब राशियों में से, ठीक है। ओके, देखिए मुझे सबसे पहले जो चेंजेस यहाँ पर दिख रहा है, मून का कार्ड ही यहाँ पर आया है एंड न्यू मून है और इक्लिप्स है, ठीक है। मुझे यहाँ पर क्या फील हो रहा है कि इनकी जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा हैवी होने वाली है, चेंज होने वाली है। अगर अभी तक इस इंसान को you know काफ़ी फ्री माइंड सेट के सेट के साथ थे कि मैं तो मूव ऑन कर चुका हूँ, मुझे तो कोई भी ऐसी चीज़ें फील नहीं होगी, उनका वो फ्री माइंड सेट कहीं ना कहीं दबने वाला है। उनके लाइफ में प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। वो चाहे उनकी आपसे रिलेटेड हो, चाहे वो उनकी वर्क से रिलेटेड हो, दूसरे फैमिली से रिलेटेड हो, कुछ भी हो, लेकिन उनके लाइफ में मुझे बदलाव, चेंजेस और हैवी एनर्जीज आते हुए दिख रहे हैं। उनके लाइफ में डेफिनेटली कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट होने वाला है, ये किसी भी कहीं पर भी हो सकता है, और इस, जिसके वजह से ये स्टक, एंग्जाइटी और स्ट्रेस फील कर सकते हैं। इनका इस साइकिल में, मतलब ये जो न्यू मून स्टार्ट हो रहा है, इस साइकिल में इनकी लाइफ में एक साइकिल स्टार्ट हो रहा है जिससे इनको कुछ कर्मा रिलीज़ करनी है, कुछ कार्मिक जो होता है ना, कुछ भी ऐसी चीज़ें उन्होंने गलत किया किसी के साथ, या तो आपके साथ या तो जिसके भी साथ इन्होंने गलत किया, उस कर्मा को रिलीज़ करना है उनको इस साइकिल में, ठीक है। मूव करते हैं आपकी तरफ और मुझे ये पर्सन अगले कुछ दिनों में, चार से पाँच दिनों में स्ट्रांगली आपकी ज़रूरत महसूस इन्हें होता हुआ मुझे दिख रहा है, आपकी वेट करते हुए दिख रहे हैं। इन इन्होंने जो अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है, बहुत सारे चांसेस शायद आपने इनको दिया है, ठीक है। उन्होंने हर अपॉर्चुनिटी को मिस किया, हर बार मुंह मोड़ कर चले गए और प्रॉब्लम वही हुआ। और कहीं ना कहीं ये पर्सन उस चीज़ को इस वक्त समझ रहे हैं कि मैंने क्या मिस कर दिया। उनको ऐसा लग रहा था मैं कभी मिस करूँगा नहीं, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी लाइफ में बहुत ऐसी सारी चीज़ें हैं जिसके साथ मैं आगे बढ़ जाऊँगा या फिर बढ़ जाऊँगी। बट जो इन, हर इंसान का एक पर्टिकुलर स्पेस होता है, जगह होता है, वो जगह वो किसी को नहीं दे पाए। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो एनर्जी शिफ्ट हो रही है, ये एनर्जी उनको आपके पास खींचेगी, ठीक है। इनकी जो इमोशंस है वो फिर से जोर पकड़ना स्टार्ट कर देगी और आपके पास उनकी बहुत सही एनर्जी चेंज हो रही है। पाइल वन में भी यही आया था और आपका भी यही है कि एनर्जीज जो है इस न्यू मून के बाद बिल्कुल सही ठीक तरीके से शिफ्ट हुआ है। ये पर्सन अपनी लाइफ में कुछ चीज़ों से मूव ऑन करने वाले हैं, ठीक है, या फिर चीट, ठीक है। आपके साथ इन्होंने अगर वो चीज़ कर लिया है और आपको लगता है मेरे साथ तो हो गया, अब क्या, कोई भी इंसान से ये मूव ऑन करने वाले हैं, किसी को चीट करने वाले हैं। मुझे लग, मुझे जानती हूँ ये अच्छी बात नहीं हो लग रही है आपको सुनने के लिए चीटिंग का वर्ड, लेकिन इनके दिमाग में इस तरीके की चीज़ आएगी या फिर कोई और दूसरे रिलेशनशिप में अगर थे तो वहाँ से मूव ऑन करने की कोशिश, कहीं ना कहीं कहीं से ये पर्सन भाग रहे हैं, ठीक है। और आपके साथ एक सोलमेट कनेक्शन इनको फील होगा। ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे लगता है with this nine of cups बहुत सारे इनके आ, दिल में आपके प्रति इमोशंस हैं जो ये बहुत टाइम से दबा कर बैठे हैं, बहुत ही ज़्यादा टाइम से। अगर जैसे कि आ, जैसे कि अगर ये कभी मूव ऑन कर गए थे आपसे, ठीक है, जिस वक्त आपसे कर गए थे उस वक्त अगर इन्होंने आपको बहुत बुरा भला बोला था या फिर बिना कुछ बताए ही छोड़कर चले गए थे, तो समझ जाइए, खास करके अगर आपको ऐसा लगा था कि ये जो रीज़न दे रहे हैं मुझे छोड़कर जाने का, ये कोई वैलिड रीज़न नहीं है, ठीक है, तो उस वक्त भी उनके दिल और दिमाग में आपके लिए फीलिंग्स और इमोशंस थे, प्यार था, लेकिन कुछ ना कुछ डेफिनेटली ऐसी बातें थी जिसके वजह से ये उस चीज़ को एक्सप्रेस नहीं कर पाए और आपको बिना कुछ बोले ही चले गए।
लेकिन इतने दिनों तक जब आप दोनों अलग थे, उन्होंने कभी भी आपको याद करना बंद नहीं किया, क्योंकि आप दोनों सोलमेट हो। इन्होंने कभी भी आपको याद करना बंद नहीं किया, ठीक है ना। स्टिल वो इसी फीलिंग्स में है कि कभी भी ऐसा होगा, कुछ ऐसा होगा जहाँ पर मैं जाके अपनी फीलिंग्स जो है वो शेयर करूँगा या फिर करूँगी और अपने दिल में जो बातें मैंने दबा के रखा है मैं वो बोलूँगी, ठीक है, या फिर बोलूँगा। उनके दिमाग में जो भी चीज़ें हैं ये डेफिनेटली आपसे छुपा रहे हैं और आपको बोलना चाहते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में तो पार्टनरशिप है, उनको वो पार्टनरशिप किसी और के साथ फील कभी भी नहीं होगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि उनका एक है स्पार्क एक है जो आपके साथ ही है, बस किसी और के साथ नहीं, ठीक है। इवन आपको देखना, आपको टच करना भी इनके लिए बहुत बड़ी बात है। शायद ये आ, कुछ ना कुछ रीज़न की वजह से आपसे दूर गए हैं, लेकिन आप दोनों का स्पार्क ही एक अलग तरीके का है, ठीक है। और आने से पहले ये भाग भी रहे हैं, आपको देख भी रहे हैं, ठीक है। बस मुझे भागना भी है, मुझे देखना भी है, क्या कर रही हो, इस तरीके की। और बहुत सारे लोगों के पर्सन यहाँ पर उनके साथ on and off situation definitely कर रहे हैं, शायद इलेवन मंथ से नो कांटेक्ट में हो या फिर ऑन एंड ऑफ चल रहा है। जो भी चीज़ें हैं ये पर्सन को आपके प्रति प्यार और एक खिंचाव, एक अट्रैक्शन महसूस होगी, उनकी जो एनर्जी शिफ्ट होगी उससे आपके प्रति एक खिंचाव महसूस होने वाला है, ठीक है, अट्रैक्शन, और जिसके वजह से ये खुद को रोक नहीं पाएंगे। और मुझे लगता है ये इंसान इतने ज़्यादा आप बोल सकते हैं चालाक है या फिर चार्मिंग है कि ये किसी ना किसी भी तरीके से आपकी बातें कभी भी चलने नहीं देंगे। आप जितना भी माइंड को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बना लो कि मुझे तो इस बार उसे एक्सेप्ट करना ही नहीं है, बहुत हर्ट कर लिया, इस बार नो मतलब नो, आपसे ये कभी नहीं होगा, ठीक है। ये वो आपकी ये बातें कभी रखने नहीं देंगे। ये इनको पता है आपकी नस कौन सी है, आप कहाँ से वीक हो, और वहीं से पकड़ेंगे और आपको फिर से बिल्कुल जीत लेंगे आपका दिल, ठीक है। आपको अगर लग रहा होगा कि लाइक देखो ऐसा होता है, आपने जो सरेंडर कर रखा है, कभी-कभी क्या होगा वो आएंगे तो आपको खुशी भी नहीं होगी, लेकिन आप मना भी नहीं कर पाओगे। लेकिन इस जो एनर्जी शिफ्ट हो रही है इससे वो यही चाल चलेंगे कि अपनी पैशन से, अपनी चार्मिंगनेस से वो आपको बिल्कुल अट्रैक्ट कर देंगे। इवन कभी-कभी आपको लगेगा कि ये बंदा मुझसे फ्लर्ट कर रहा है, इसको तो मुझसे कोई प्यार ही नहीं है, आया है अपनी ज़रूरत के लिए, आपको पता भी अगर होगा ना फिर भी आप उनसे बात कर लोगे, ठीक है। कहीं ना कहीं ये उतना अट्रैक्टिव है मुझे दिख रहे हैं आपके लिए, बट इनको ऐसा क्या है कि मुझे अगर तुम चाहिए तो चाहिए, पाँच दिन के लिए, दस दिन के लिए चाहिए तो चाहिए। तो क्योंकि ये <clears throat> इतना ज़्यादा चार्मिंग है, इतना ज़्यादा हैंडसम है, या फिर इतना ज़्यादा ऐसे है कि अपनी बातों से आपको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, मैं आपको स्पेशली एक गाइडेंस यहाँ पर देना चाहूँगी। क्या आप डिज़र्व करते हो इस तरीके का इंसान जो अपने हिसाब से आपको यूज़ करें? एक सवाल ज़रूर खुद से पूछिए। मुझे नहीं लगता कि आप जितना वेट कर रहे हो ये पर्सन इस वक्त उस माइंडसेट के साथ आ रहे हैं। देखो, प्यार होना अलग बात है, प्यार है उनको आपसे, मैं ये नहीं मना कर रही हूँ, लेकिन किसी इंसान को सिर्फ ज़रूरत के वक्त याद करना, दिस इज़ नॉट डन, ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है। और ये पर्सन को आपकी ज़रूरत महसूस हो रही है तो वो आ रहे हैं और आएंगे ज़रूर। एनर्जी शिफ्ट हो रही है, उनको आना ही पड़ेगा, यूनिवर्स इन्हें पुश करेगी जाने के लिए, लेकिन वो अपने दिमाग से खेल खेलेंगे और जब तक आपकी ज़रूरत है तब तक रहेंगे। तो मेक श्योर करें ये जो जब ये इंसान, आपको भी कभी-कभी लेसन देने की ज़रूरत है, जब इनको आपकी ज़रूरत होती है आप भी इनको मना कर सकते हो, मुझे थोड़ा सा टाइम दो, मुझे थोड़ा सा स्पेस दो। लेसन तो सबको मिलना ज़रूरी है और आप इनको दो लेसन, ठीक है। फंसना नहीं है इस बार आपको, आपको अपने प्यार की वजह से फंसना नहीं है। अपना दिमाग, अपना इंट्यूशंस को याद करो, ठीक है। दूसरा, with this nine of pentacles, मुझे लगता है कि आप इस uh, जो न्यू मून है इसमें आपके लिए भी कुछ एनर्जी शिफ्ट है। मैं आज मेरे दूसरे चैनल पर ओवरऑल लाइफ की एनर्जी शिफ्ट की वीडियो डालूंगी, देख लेना। लेकिन यहाँ पर मैं बताऊंगी कि आपके लिए जो एनर्जी शिफ्ट हो रही है वो आपको अबंडेंट बनाने के लिए हो रही है। आप अगर अपने करियर वगैरह में ध्यान देते हो तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, अगर मेहनत करते हो तो। बाकी इस पर्सन के लिए मैं बोलूँगी आप इनको प्रिटेंड करो कि आपको पहले जैसा फ़र्क नहीं पड़ता, इनको भी थोड़ा-थोड़ा वो चीज़ जानने के लिए दो, ठीक है ना। आप बार-बार झुकोगे तो वो अच्छी बात नहीं है। और मैं स्पेशली इस एनर्जी में आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप उनको ये बताओ कि तुम्हारे बिना भी मैं खुश हो सकता हूँ या फिर हो सकती हूँ, आई एम द स्ट्रॉन्गेस्ट. ये बात उन्हें जताओ ताकि उनको फील हो कि सिर्फ मुझे ही क्यों ज़रूरत के वक्त में जाऊँ, ये इंसान तो बहुत स्ट्रॉन्ग है मेरे बिना। तो मतलब एक लेसन दो आप इनको, ठीक है ना। मेरे हिसाब से यही सही रहेगा, बाकी आपके ऊपर है आप क्या करना चाहोगे। दूसरा, आज के दिन आप डेफिनेटली कोई ना कोई मैनिफेस्टेशन करो। मजिशियन का कार्ड है यहाँ पर, परमानेंटली चाहते हो, शादी चाहते हो इसी पर्सन के साथ या फिर कुछ भी चाहते हो, मैनिफेस्टेशन करो। आज के दिन अगर देखो न्यू मून फुल मून के दिन मजिशियन का कार्ड आ गया, मैनिफेस्टेशन का कार्ड आ गया, तो बहुत अच्छी बात है, मतलब आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी।
ठीक है ना। और दूसरा यहाँ पर मैसेजेस से कुछ नया बिगिनिंग तो ज़रूर आ रहा है पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ में, आप दोनों के रिश्ते में न्यू स्टार्ट है यहाँ पर, ठीक है। और न्यू मून का ही कार्ड है। जो आपको जो आंसर्स चाहिए, the answer you need are coming, आपको जो भी आंसर चाहिए, आप जो भी सोच रहे थे होगा नहीं होगा, कैसे होगा, जिसकी भी कोई भी चीज़ में, सिर्फ इस रिश्ता नहीं, कोई भी चीज़ में आपको जो आंसर्स चाहिए वो आंसर्स आपको मिलेगा, ठीक है। इम्पॉसिबल पर बिलीव करना स्टार्ट कर दो। जो लोग आप में से बहुत सारे लोग हो जो यूनिवर्स पर हंड्रेड परसेंट बिलीव रखते हो, मैनिफेस्टेशन करके भूल जाते हो क्योंकि आप उन्हें अट्रैक्ट करके छोड़ देते हो, ठीक है। मतलब अट्रैक्ट करना है और छोड़ देना है, यूनिवर्स आपको देगी, यही ही मैनिफेस्टेशन का रूल है, भूल जाना। तो आप ये भी करते हो। बहुत सारे लोग यहाँ पर ऐसे हो जो बिलीव करते हो, बहुत सारे लोग ऐसे भी हो जो सवाल पूछते हो, रीडिंग देखते हैं, रीयूनियन क्यों नहीं होता है, यूनिवर्स क्यों नहीं देती है, वही बिलीव की ही तो कमी है ना, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर है कि अपनी कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। मतलब ये है कि आपको इनकी ज़रूरत है, सिर्फ आप ही, मतलब वो आएंगे मेरे साथ खुशी से रहेंगे, सिर्फ आप ही एडजस्ट करना बंद कर दो। कभी-कभी उस पर्सन को भी एडजस्ट करने में, करने के लिए दो, ठीक है ना। तो ये आपके लिए मैसेज है। And look at the bigger picture, her side से देखने की कोशिश करो, ये इंसान डिजर्विंग है नहीं है, ये रिश्ता चलेगा नहीं चलेगा, ये हर चीज़ आप कहीं ना कहीं बिगर पिक्चर देखने की कोशिश करो। आप सिर्फ आपका प्यार, आपका पर्सपेक्टिव, ये पर्सन आपको चाहिए, वही चीज़ आप देख रहे हो, तो हर चीज़ देखने की कोशिश करो, वो बेहतर रहेगा, ठीक है। सिर्फ एक ही चीज़ के मत देखो। एंड ओवरऑल ये पर्सन अगर आपके लाइफ में रहते हैं तो इन्फ्लुएंस कितना अच्छा रहेगा, आप कितने पीसफुल रहोगे वो भी देखो, वो भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं आपकी रीडिंग एंड करती हूँ। मिलते हैं अगले रीडिंग पर। Bye guys.